कहते हैं ना, भाषा से ही एक व्यक्ति की पहचान होती है और हमारी पहचान हिंदी से है, क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है। ये इस भाषा का ही प्रभाव है जो देश के विभिन्न धर्मों और संस्कृतियों के लोगों को एकता के सूत्र में पिरोई हुई है। आज 14 सितंबर का दिन इसी हिंदी भाषा को समर्पित है। दरअसल 14 सितंबर को भारत में Hindi दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने की नींव भारत की आजादी के समय ही रख दी गई थी। 14 सितंबर 1946 को संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में स्वीकार किया। बाद में नेहरू सरकार बनने पर Hindi दिवस मनाने का फैसला लेते हुए पहली बार आधिकारिक तौर पर 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को Hindi दिवस मनाया गया। हिंदी को हिंदुस्तान की पहचान के रूप में भी जाना जा सकता है। आपको बता दें कि भारत में सैकड़ों भाषा और लिपि बोली जाती है और पढ़ी जाती है, लेकिन हिंदी राष्ट्र को जोड़ने का काम करती है। कई महान विभूतियों ने हिंदी के महत्व को समझाते हुए इसे राष्ट्रभाषा का दर्जा देने की मांग की है, जिसमें से एक महात्मा गांधी भी थे। कई हिंदी के लेखकों ने भी हिंदी के प्रसिद्ध रचनाएं प्रकाशित किए। साथ ही हिंदी को राष्ट्र और निज उन्नति का मूल बताया। Hindi दिवस को मनाने के पीछे ये एक बड़ा कारण है कि देश में अंग्रेजी भाषा को बढ़ते चलन और हिंदी की उपेक्षा को रोकना है। आपको बता दें कि महात्मा गांधी ने हिंदी को जन-जन की भाषा भी कहा था। Hindi दिवस के दिन पूरे देश में कई साहित्यिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, जिसमें लोग हिंदी साहित्य के महान कार्यों का जश्न मनाते हैं। राजभाषा कीर्ति पुरस्कार और राजभाषा गौरव पुरस्कार भी Hindi दिवस पर मंत्रालयों, विभागों, सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयों, राष्ट्रीयकृत बैंकों और नागरिकों को उनके योगदान और हिंदी को बढ़ावा देने के लिए दिए जाते हैं। 14 सितंबर को स्कूलों और कॉलेजों में भी Hindi दिवस के महत्व को लेकर कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं।